दिली के खेलगाओं में आर्टिस्ट कोटे से आवंटित किये गए कई घरों को खाली कराने का फर्मान है कोट के आदेश के मताबिक उस खर पर एक दिन पहले अमल भी शुरू हो गया लेकिन कलाकार मायूस है उनका तर्क है कि उन्होंने अदालत में चुनौती दिये फिर भी बगैर नोटिस के घरों को खाली कराने की कारवाई की गई आज इस मामले में फिर दिली हाई कोट में सुनवाई तरह है जिन साजबाज की बज़ूलत राष्ट्र का नाम सम्मान पड़ाया वो घर के बाहर बिखरे पड़े हैं जो पदमिश्री सम्मान देश ने दिया वो भी बिखरा पड़ा है दिली के खेल गाउ में ओडिसी कलाकार और पदमिश्री से सम्मानित गुरु मायाधर रावत का घर खाली कराय गया कोट का आदेश था 25 अफ्रेल तक महलत थी अगले ही दिन सरकारी कर्मचारी गुरु रावत के घर पहुँचे और परिज़नों कलाकारों की विरोध के बाद भी सारा समान देखते ही देखते बाहर कर दिया घर खाली कराना एक जिंदगी खाली कराने जैसा होता है यहां पर गणपती भी है जो घर से बाहर है इधर भारत सरकार भी है जो घर से बाहर है जो भारत की राष्टपती ने कहा कि मैं आपको पदमश्री प्रदान करती हूँ और इधर गुरु मायाधर रावत तो ये सारे लोग सिर्फ बाहर नहीं है, पीछे देखिए बांसुरी बजाते विए काना भी घर के बाहर हैं, फुटपात पर हैं, और तमाम ओडिसी के साथ जितने साज होते हैं, याने जितने इंस्ट्रूमेंट हैं, जो ओडिसी में कामाते हैं, इधर एक तानपूरा है, उ तमाम चीजें सडक पर हैं, उनीस सो बयासी के एश्याई खेल के बाद ये आवास कलाकारों को आबंडिक किये गए थे, तब से ये कलाकार यहां रह रहे थे, अब बुज़ूर को गुरू मायथा रावत दुखी हैं, कि इन्हें किसी तरह का नोटिस नहीं दिया गया, गुरू मायाधर रावत का परिवार मायूस है, इन्हें अफसोस सरकारी आवास खाली करने का नहीं, सरकारी कर्मचारियों के तौड तरीके पर है, कि कैसे मैं सारी बुप्स अगर कहां हाथ में लेकर जाओं, कैसे जाओं, तो अगर आए हैं, तो काटन लेकर ओ, यह कुछ करो, या मिर को अगर 24 घंटे का महलत देते, मैं खुदी सब करा देती। मंगलवार को गुरु मायधार रावत का घर खाली करा गया, आज किसी और कलाकार की पारी है, उमीदों के उलट आश्याने छीने जाने से हर कोई हैं, दिल्ली हाई कोट ने 25 अपरेल तक 13 कलाकारों को खेल गाओं के ये सरकारी घर खाली करने के आदेश दिये थे, उसी फैसली को अदालत में चिनौती दी गई है, जिस पर आज सुनवाई होनी है, अनीशा माथूर के सांस संजेश शर्मा दिल्ली आश्टर